देखिए, आज विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो और bihar सरकार के पूर्व मंत्री mukesh sahani बड़ा फैसला लेने वाले हैं। mukesh sahani आज यह तय करेंगे कि किसके साथ मिलकर आगामी lok sabha chunav और विधानसभा चुनाव में sahani दिखाई देंगे। देखिए, सन ऑफ मल्लाह mukesh sahani इन दिनों bihar के सियासत में चर्चा तेज हो गई है और भला हो भी क्यों ना, क्योंकि sahani की जो आबादी है और bihar में जो उनका वोट बैंक है लगभग 10% है, यानी कि एक बहुत बड़ा आंकड़ा sahani के पास है। और कहा जाता है कि bihar में बिना sahani के सरकार बनाना नामुमकिन है। और mukesh sahani निषाद समाज के आप इकलौता नेता कह सकते हैं और उन्हीं पर सबकी निगाहें टिकी हुई है कि आखिर mukesh sahani का आज फैसला क्या होगा, mukesh sahani किसके साथ मिलकर lok sabha chunav के मैदान में उतरेंगे। एक तरफ एनडीए है और दूसरी तरफ महागठबंधन। देखिए, एनडीए में बीजेपी है, upendra kushwaha की पार्टी है, jitan ram manjhi की पार्टी है, chirag paswan की पार्टी है और pasupati paras की पार्टी है। और महागठबंधन में आरजेडी है, लालू प्रसाद यादव की पार्टी, कांग्रेस है, सीपीआई है। और sahani का फैसला क्या होगा, आज एनडीए के साथ sahani जाएंगे या फिर महागठबंधन के साथ? देखिए, mukesh sahani जिसके साथ जाएंगे, यानी कि जिस गठबंधन में शामिल होंगे, उनको बहुत बड़ा फायदा होने वाला है, क्योंकि 10%, देखिए जातीय जनगणना के रिपोर्ट के अनुसार bihar में यादव की जो संख्या है सबसे ज्यादा है, एक नंबर पर, और दूसरे संख्या पर कोई आता है तो निषाद समाज। और mukesh sahani इकलौता नेता है। लेकिन साफ तौर पर sahani भी कह रहे हैं कि गठबंधन हम उसी के साथ करेंगे जो हमारे निषाद समाज के आरक्षण की बात करेगा, जो हमारे निषाद समाज को आरक्षण देगा। और mukesh sahani भली भांति जानते हैं एनडीए में mukesh sahani का रुझान है या फिर महागठबंधन में। तो देखिए, mukesh sahani अभी अटकने उनकी तेज है। sahani किसके साथ जाए lok sabha chunav में, क्योंकि आप सबों को पता है कि bihar में एनडीए की सरकार है, यानी कि नीतीश कुमार महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए के साथ मिलकर bihar में नया सरकार का गठन किए हैं और अभी bihar में एनडीए में मंत्रिमंडल का विस्तार होना है। तो mukesh sahani एनडीए में जाएंगे या फिर महागठबंधन में, चर्चा तेज है। mukesh sahani के जो करीबी नेता है, जब उनसे बात किया गया तो उन्होंने कहा कि ज्यादा रुझान तो एनडीए के प्रति है, यानी कि mukesh sahani एनडीए में जाने की सोच रहे हैं। बीजेपी के साथ मिलकर 2024 का जो lok sabha chunav है, जिसमें अब ज्यादा वक्त नहीं है, सीट शेयरिंग का एनडीए में फॉर्मूला भी तैयार हो गया है, तभी तो मंत्रिमंडल का विस्तार होना है। देखिए आज sahani की, sahani भी बड़ा फैसला लेंगे और mukesh sahani आज क्लियर करेंगे कि किसके साथ मिलकर चुनाव mukesh sahani 2024 में लड़ने वाले हैं। और mukesh sahani अगर महागठबंधन में जाते हैं तो फिर राजद और sahani की जो पार्टी है मिलकर कहीं ना कहीं महागठबंधन को और मजबूत करेगी। लेकिन देखिए mukesh sahani का फैसला क्या होता है, अब से कुछ ही देर बाद sahani का फैसला आने वाला है। लगातार एक एक अपडेट देना, Bihar Ek Soch पर बने रहे। धन्यवाद।